हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक न्यू प्रोडक्ट के बारे में जिसका नाम है Locery Nail lacquer. इसके use, benefit, side effect, dose and precaution. दोस्तों शुरू करते हैं। Locery Nail lacquer एक एंटीफंगल दवा है जिसका उपयोग नाखूनों के फंगल संक्रमण के इलाज में किया जाता है। यह कवक को मारता है और संक्रमण के इलाज में मदद करता है। Locery Nail lacquer का इस्तेमाल डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में किया जाना चाहिए। कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में स्किन पर फफोले, नाखून के विकार जैसे नाखून की क्षति और मलिनीकरण, स्किन में जलन, दाने या आवेदन की साइट पर लालिमा शामिल है। कृपया अपने चिकित्सा से परामर्श करें यदि ये साइड इफ़ेक्ट लंबे समय तक बने रहते हैं। सुनिश्चित करें कि आप दवा लगाने से पहले और बाद में अपने हाथ धो लें। अपनी आँखों से क्रीम या मलहम के सीधे संपर्क से बचें। सीधे संपर्क के मामले में अपनी आँखों को पानी से धोएँ और तत्काल चिकित्सा सहायता लें। Locery Nail lacquer का इस्तेमाल फंगल नील इन्फेक्शन में किया जाता है। अब जान लेते हैं दोस्तों Locery Nail lacquer के बेनिफिट। फंगल नाखून संक्रमण Locery Nail lacquer antifungal नामक दवा के एक समूह से संबंध रखता है। यह विभिन्न प्रकार के कवक फंगी को मारता है जो नाखून संक्रमण का कारण बनते हैं। इस, इसे लगाना आसान है और इससे बहुत इसके बहुत कम साइड इफ़ेक्ट है। इस दवा का उपयोग करने से आपकी उंगली या पैर के नाखूनों को स्वस्थ स्थिति में लाया जा सकता है, लेकिन इसमें समय लगता है क्योंकि स्वस्थ नाखूनों को बढ़ने में समय लगता है। आपको इसका इस्तेमाल तब तब तक करते रहना चाहिए जब तक कि स्वस्थ नाखून वापस न आ जाए। यह संक्रमण को वापस लौटने से रोकेगा। जिन नाखूनों का आप इलाज कर रहे हैं उन पर नेल पॉलिश का इस्तेमाल ना करें। अब जान लेते हैं दोस्तों Locery Nail lacquer के कॉमन साइड इफ़ेक्ट। स्किन में जलन जलन हो सकती है, स्किन लाल हो सकती है, इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट है। जान लेते हैं दोस्तों Locery Nail lacquer के डोज इसे हफ़्ते में एक बार लगाना है। अब जान लेते हैं दोस्तों Locery Nail lacquer के प्रिकॉशन। इस दवाई का यूज डॉक्टर की सलाह के बगैर ना करें। जानकारी अच्छी लगी चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.